अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इंशाल्लाह बहुत कम टाइम में मैं इसको कवर कराने की कोशिश करूंगा। नक्शे पे आपने गौर नहीं करना, बस ये और थोड़ी सी ड्राइंग आज ख़राब हो गई है तो इसमें मैंने डिटेल वीडियो भी बनाई हुई है। आप ऐसा करें कि यूट्यूब चैनल पे जाएं, वहाँ पे प्लेलिस्ट बनी हुई है Geography of Pakistan या Geography की लिस्ट बनी हुई है, आप उसमें देखेंगे मैंने international borders को भी डिस्कस किया हुआ है। आज हम थोड़ा सा मेजर चीज़ें इसके डिस्कस करेंगे। अक्सर स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होता है, सर हमने तो ये पढ़ा, बुक्स में ये लिखा है, किताबों में ये है, तो हम टेस्ट के हवाले से इसको कवर करेंगे और ऑथेंटिक रिसर्च को देखेंगे। अच्छा, अब अगर हम बात करते हैं सबसे पहले Durand line, तो Durand line हम देख लेते हैं कि है कहाँ पर। Durand line हमारी लाई करती है इस एरिया, मतलब अफगानिस्तान की पट्टी हमारी यहाँ पर है। अच्छा, Durand line का एग्रीमेंट पहले हम समझ लें कि हुआ कब था। इस चीज़ को हाईलाइट आप लोगों ने लाजमी कर लेना है कि Durand line का एग्रीमेंट हुआ था 1893 के अंदर। अब आप सोच रहे होंगे सर पाकिस्तान तो बना 1947 में, अब ये 1893 में क्या हुआ? ये ब्रिटिश और अब्दुल रहमान एम्पायर जो उस टाइम पे रूल कर रहा था उनके दरमियान ये एग्रीमेंट हुआ और उसके बाद ये एग्रीमेंट का नाम रख दिया गया Durand line. अब मेन कंट्राडिक्शन कहाँ पर आती है, मैं आपको विद ये कह लें कि वेबसाइट्स के रेफरेंस से बताऊंगा और टेस्ट के हवाले से भी बताऊंगा। तो हमने जो मेन चीज़ देखनी है, जो पहले अक्सर टेस्ट के अंदर लेंथ आ रही होती थी वो आती थी 2250 किलोमीटर। अच्छा, उसके बाद अब वो चेंज होके अब आपको नजर आएगी 2430 किलोमीटर। अब यहाँ तो ये ऑप्शन आपके पास आएगा, यहाँ आएगा, ऐसा नहीं होता कि दोनों एक हैं। इन दोनों को आपने जो है वो लिख लेना है अपने पास। अब आ जाते हैं कि ये कहाँ से सर आपको मिला। ये रिसोर्स आपको मिलेगा डॉन न्यूज़पेपर ने जो है वो 2000 I think 9 में जो है वो डॉन के अंदर ये छपा था, पूरा कॉलम है इसके ऊपर। अच्छा, उसके बाद है कॉन्सुलेट ऑफ पाकिस्तान, ये एक वेबसाइट है, मैं इधर लिख भी देता हूँ, कॉन्सुलेट ऑफ पाकिस्तान, इस पे आपको मिलेगी 2430। 2250 कहीं ना कहीं विकीपीडिया पे जब आप सर्च करते हैं तो वहां पर आपको मिलती है। तो I hope so ये बॉर्डर आपको क्लियर हो गया। अब हम आ जाते हैं चाइना पे, जिसे सीनो पाक भी कहते हैं या Pak Sino line भी कह रहे होते हैं। इसकी जो टेस्ट के अंदर आपके पास आ रहे होते हैं, एक ऑप्शन आता है 595 किलोमीटर। ये एग्रीमेंट कब हुआ था, इस एग्रीमेंट की डेट आप लोगों ने लिख लेनी है। ये एग्रीमेंट हुआ था 1963 के अंदर। अच्छा, उसके बाद अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट, अब के आखिर क्या यही हमारी लेंथ है, आपको डॉन के अंदर और कॉन्सुलेट के अंदर आपको इसकी मिलेगी 523 किलोमीटर्स। तो आपको ये दोनों याद रखनी पड़ेंगी। ये अब स्टूडेंट्स के लिए सबसे बड़ा मसला है, स्टूडेंट कहेंगे सर आप उलझा रहे हैं, तो ये मैं उलझा नहीं रहा, आपको मैं फैक्ट्स के हवाले से बता रहा हूँ ताकि आप लोगों के लिए आसानी हो जाए। अब आ जाते हैं Redcliff पे। Redcliff के आप देख रहे होंगे सर स्पेलिंग रेड लिखी है, ये बाय मिस्टेक हो गई है, ये Redcliff line है। अच्छा, Redcliff line का जो है वो एग्रीमेंट पहले हम देख लेते हैं कि आखिर Redcliff एग्रीमेंट हुआ कब था। अगर आप लोगों को पता है तो लाजमी बताया करें कि Redcliff जो है वो हमारे पास कब एग्रीमेंट हुआ था, कोई बता सकता है आप स्टूडेंट्स में से? देखिए, पाकिस्तान आज़ाद होने के बाद ही हमने 1947 में ही जो है वो Redcliff का एग्रीमेंट कर लिया। अब आ जाते हैं इसके ऊपर ये क्या है, देखें आपको दो तीन जगहों पे दो तीन जो है वो आपको रेफरेंस इसके मिलेंगे। अगर मैं सिर्फ और सिर्फ आपको बात करूं, जिस तरह मैंने जो दो आपको वेबसाइट बताई इन दोनों के ऊपर, तो इन दोनों में आपको मिलेगी Redcliff की आपको जो लेंथ मिलेगी उनतीस सौ बारह किलोमीटर। पाक चाइना आपका लाई कर रहा होता है ये यहाँ पर, इंडिया लाई कर रहा है यहाँ पर, फिर इधर आ जाता है रन ऑफ कच्छ और यहाँ पर लाइन ऑफ कंट्रोल, उसको मैं अलग टॉपिक क्लियर करूंगा शॉर्ट सी वीडियो बना के। अब हम ये देखते हैं कि सर आखिर कौन सी इसके अलावा भी हमने वैल्यू देखी है। अब इसके अलावा आपने एक वैल्यू देखी होगी जो कि देखी होगी बाईस सौ चालीस किलोमीटर। हमारे पास ये दो लेंथ्स आपको जो है वो नजर आएंगे, एक उनतीस सौ बारह एक बाईस सौ चालीस। अब वो क्या है, यहाँ पर लाइन ऑफ कंट्रोल इंटर है, यहाँ पर लाइन ऑफ कंट्रोल इंटर नहीं। अब क्या होता है कि लाइन ऑफ कंट्रोल की अगर मैं सिर्फ आपको बता दूं, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ लाइन ऑफ कंट्रोल एलओसी जिसको कहते हैं, ये वैसे है सात सौ चालीस। अगर आप सात सौ चालीस और बाईस सौ चालीस को जमा करते हैं तो ये उनतीस सौ अस्सी बनता है, जबकि यहाँ पे उनतीस सौ बारह है। तो ये कंट्राडिक्शन चलती है आपके पास, यहाँ तो उनतीस सौ बारह आएगा, यहाँ बाईस सौ चालीस आएगा। अब हम आ जाते हैं पाक ईरान के ऊपर। अच्छा, पाक ईरान को जो है वो Goldmid Line भी कहा जाता है, गोल्ड मिड जिसको सोने का कह लें। अब ये हमारा जो है वो एग्रीमेंट कब हुआ था, अगर आप स्टूडेंट्स को पता होता है तो पार्टिसिपेट करें, ये हुआ था नाइनटीन फिफ्टी एट के अंदर। अब इसकी अगर मैं लेंथ की आपके साथ जो है वो शेयर करूं तो इसकी आपको हर जगह पे एक ही लेंथ मिलेगी और वो मिलेगी आपको नाइन जीरो नाइन किलोमीटर्स। क्लियर कि ये अब आपको ये पता चल जाना चाहिए कि ये कहां पर है। अच्छा, अब आ जाते हैं लास्ट में वाखान, ये जो है वाखान की पट्टी। अच्छा, ये वाखान क्या है बेसिकली, ये हमारा ताजिकिस्तान के साथ एक पतली सी स्ट्रिप है वाखान के नाम से, ठीक है। अच्छा, अब ये जो है वो ऑलमोस्ट हमारे पास लिखा होता है, मुख्तलिफ आपको मिलेंगे कि वाखान के जो है वो इतना है, वाखान की स्ट्रिप इतनी है, वाखान का ये है। तो वाखान पट्टी की अगर हम बात करें तो वाखान का जो है वो एग्रीमेंट ऐसा कुछ भी नहीं है। ये इसकी अगर हम बात करें लेंथ की तो वो है थ्री फिफ्टी किलोमीटर्स और माइल्स में अगर हम बात करें तो टू ट्वेंटी माइल्स इसका जो है वो अप्रॉक्सीमेटली एरिया बनता है, जो कि यहाँ पर एक लंबी ऐसे स्ट्रिप जा रही है, ठीक है। मतलब ऐसे बॉर्डर नहीं है, वो एक स्ट्रिप है जो कि वाखान को मिला रही है, ता, ताजिकिस्तान को मिला रही है वाखान के जरिए पाकिस्तान को। तो I hope so ये एक शॉर्ट वीडियो में आप लोगों के लिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। और अच्छा, एक टॉपिक आप सोच रहे हैं सर इनकी आपने डायरेक्शंस नहीं बताई, वो डायरेक्शंस मैं अलग से शॉर्ट वीडियो में बता दूंगा। उसके लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री का ये भी इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। अभी के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।